जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल स्टैंड BPSC में। मैं आपका दोस्त भाई स्टैंड BPSC वाला। आज बहुत सारे मुद्दे के साथ हम लोग बात करेंगे, चूँकि <clears throat> बहुत सारे जो एएनएम स्टूडेंट हैं उनको कन्फ्यूजन हो गया है, उनका सारा डाउट मैं क्लियर कर दूंगा। रिजल्ट में जैसे मान लीजिए जो लोग पास हो गए हैं, क्वालिफाई स्टूडेंट हैं, उनका क्या होगा, जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है उनका क्या होगा, ऐसे बहुत सारे सवाल हैं। तो इन सब सारी मुद्दे पर हम लोग बात करेंगे। और जिनका मार्क्स कम है, जो फ्रेशर हैं, उनका क्या होगा, उनका कैसे रिजल्ट बनेगा, मेरिट कैसे बनेगा, इन सारी चीज़ों पर बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आ, आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो लोग चैनल पर नए होंगे आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सारा डाउट आज हम क्लियर कर देंगे, जो बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन है। देखिए, जैसे कि सबको मालूम है कि अब पटना हाई कोर्ट का रिजल्ट आ चुका है और उसमें क्या हुआ है कि जो काउंसलिंग का बेसिस है वो 2018 के नियम नियमावली के तहत होगा। ये आज के आप आज का जितना न्यूज़पेपर देखेंगे, दैनिक भास्कर से लेकर दैनिक जागरण से लेकर हिंदुस्तान से लेकर सब देखेंगे, टाइम्स ऑफ इंडिया से लेकर सब में देखेंगे, उसमें एनएम जो नोटिफिकेशन निकला है पटना हाई कोर्ट की तरफ से, काउंसलिंग का बात कहा गया है, ठीक। और उसमें कुछ बातें कही गई है कि एग्ज़ाम में जो मेरिट बनेगा वो कैसे बनेगा। तो देखिए, पहले हम बात कर लेते हैं जिनका अगर मार्क्स बेसिस वाले पर हम बात कर लेते हैं कि उनका कैसे मेरिट बनेगा। अगर देखिए जिनका नब्बे परसेंट है, ठीक, जिनका नब्बे परसेंट है उनको क्या करना है, पॉइंट जैसे नब्बे परसेंट आपका आया, ठीक, तो जितना मार्क्स आया उसमें पॉइंट सिक्स से गुना करना है। अगर किसी का नब्बे है, नब्बे परसेंट, तो उसमें पॉइंट सिक्स से गुना कीजिए तो नाइन इंटू पॉइंट सिक्स कितना आ रहा है, फिफ्टी फोर। ऐसे ही अगर किसी का अस्सी परसेंट है तो पॉइंट सिक्स से गुना करना है। वैसे ही अगर किसी का चौरासी परसेंट है, सतासी परसेंट है, तो उसमें पॉइंट सिक्स से गुना कीजिए और पॉइंट सिक्स से गुना करने के बाद जितना आ रहा है वो आपका ओरिजिनल मार्क्स हुआ, ठीक। आप उसके अकॉर्डिंग आकलन करना है। उसके बाद बात करते हैं, चूँकि अगर आपके पास एएनएम के अतिरिक्त जीएनएम डिग्री है, बीएससी नर्सिंग है, तो उसके लिए आपको कितने मार्क्स मिलेंगे। एएनएम के अतिरिक्त अगर आपने जीएनएम किया है, बीएससी नर्सिंग किया है, तो उसके लिए आपको अलग से पंद्रह अंक दिए जाएंगे, पंद्रह अंक। अगर किसी का एएनएम में नब्बे परसेंट है तो पॉइंट सिक्स से गुना करने के बाद चौवन परसेंट आ रहा है, चौवन में फिर आपको पंद्रह ऐड कर लीजिए, ठीक। उसके बाद बोल रहा अगर आप एक्सपीरियंस स्टूडेंट हैं, अगर आप किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में कार्यरत हैं, संविदा पर हैं, एक्सपीरियंस है दो साल का, तो आपको कितने मिल जाएगा, एक साल का पाँच पाँच नंबर देगा, तो दो साल का दस हुआ, तो फिर दस नंबर उसमें ऐड कर लीजिए। इस तरह आपका अंक जो होगा जुटेगा और ऐसे आपका मेरिट बनेगा। ये डाउट क्लियर हो गया।
अब देखिए, अब बात करते हैं चूँकि जो एग्ज़ाम वैसे स्टूडेंट जो सीबीटी दिए हैं, ठीक, और सीबीटी में पास हो गए हैं, क्वालिफाई हो गए हैं, उनका भाई क्या होगा, उनका क्या होगा, उनके साथ क्या होगा, तो इस पर भी हम लोग बात करेंगे। देखिए, चूँकि कोर्ट का जो फैसला आया है उसमें देखिए एक्सपीरियंस स्टूडेंट के पक्ष में आया है, यानी जो संविदा पर काम कर रहे हैं उन लोगों ने केस किया था कि ये जो नियमावली होगी वो 2018 के तहत होना चाहिए। और कुछ स्टूडेंट ये सोच रहे थे कि भाई हम पढ़ कर सीबीटी निकालेंगे, उस आधार पर मेरिट आप लीजिए, हम लोग अपने जो दिन रात पढ़ाई किए हैं उसके आधार पे। और हालांकि नोटिस में भी ये बात जाहिर कर दिया गया था पहले, अगर सितंबर में आप देखेंगे तेईस सितंबर का जो नोटिस निकला था 2022 का, तो उसमें साफ तौर पर ये मेंशन किया गया था क्या कि सीबीटी के माध्यम से होगा, जिसमें आपको 80 नंबर आपके ऐच्छिक विषय से रहेंगे और 20 number GK GS current affair वगैरह ये रहेगा। ये तो ये सब देखकर एएनएम स्टूडेंट ने पढ़ना स्टार्ट किया था और उसमें उन्होंने सोचा कि हम मेरिट से निकालेंगे। लेकिन यहाँ पर देखिए, कहने की बात तो कुछ और है दोस्तों, मेरिट का यहाँ पर मार्क्स बेसिस पर ही बनेगा और आपने जो दिन रात पढ़ाई किया, मेहनत किया, वो यहाँ पर लागू नहीं होगा। उनका लागू होगा जो कॉलेजेस में पढ़ाई कर रहे थे, उन उन लोगों ने दिन रात मेहनत कर कर परसेंटेज हासिल किया है, उनका यहाँ पर चलेगा। तो साफ तौर पर देखा जाए तो इसमें फ्रेशर का कोई वैल्यू नहीं होगा। फ्रेशर का बहुत ही रेयर केस में उनका ही सिलेक्शन होगा, बहुत रेयर केस में होगा। जिनके पास हायर डिग्री है, एक्सपीरियंस है, तो एक्सपीरियंस वालों को अलग से पंद्रह पाँच से दस नंबर, पंद्रह नंबर, पच्चीस नंबर तक उनको दिया जाएगा। और हायर एजुकेशन के लिए जीएनएम, बीएससी नर्सिंग के लिए उनको अलग से पंद्रह नंबर दिया जाएगा, ठीक। उसके बाद बात करते हैं, चूँकि अब यहाँ निर्णय BTSC को लेना है। देखिए, BTSC निर्णय लेगा कि भाई जो क्वालिफाई स्टूडेंट है उनका क्या होगा। क्वालिफाई स्टूडेंट के साथ तो अगर देखा जाए जो लोग पास हो गए हैं तो उनका भी तो कुछ ना कुछ सोल्यूशन निकलना चाहिए। तो BTSC इस चीज़ को खारिज करेगा, निर्णय देगा, नोटिस के माध्यम से ऑफिशियल वेबसाइट पर देगा। जिनका मान लीजिए क्वालिफाई हो गए हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया, उन सब का क्या होगा। बहुत सारे एएनएम स्टूडेंट के दिमाग में ये है भाई कि हम लोगों ने पास, हम लोग तो पास कर गए, क्वालिफाई मार्क्स था उसको भी हम लोग पार कर लिए हैं, हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक हो गया है, उसके लिए अब क्या होगा, हम लोग का, हमारे साथ भी कुछ हो, BTSC हम लोग के साथ भी बेईमानी ना करे, सबको समन्वय रूप से देखे। तो भाई आप लोगों को क्या करना है, इंतज़ार करना है, दो से तीन दिन इंतज़ार कीजिए। आज भी कुछ लोग बीटीएससी डिपार्टमेंट में गए थे, कुछ लड़कियां गई थी और उन लोगों ने देखिए क्या अपडेट दिया है। अभी अपडेट हमको नहीं मिला है, लेकिन उनके मुताबिक उन लोगों ने बोला है कि दो से तीन दिन के अंदर अपडेट मिलेगा। अपडेट कहने का मतलब कि बीटीएससी एक नोटिस निकालेगा कि जो लोग क्वालिफाई स्टूडेंट हैं उनका क्या होगा, जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले से हो चुका है उनके साथ क्या होगा। तो बीटीएससी ही निर्णय निकालेगा और नोटिस के माध्यम से। समझ गए। और देखिए कुछ इसमें और मुद्दा है कि एक और मुद्दा सबसे दिमाग में, सभी लोगों के दिमाग में ये चल रहा है, जो सीबीटी हुआ था, किसी किसी का, वैसे कुछ लोगों का एक्सेप्शन में, अपवाद में कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका मार्क्स बहुत कम है, ठीक है, लेकिन बाद में उनका मार्क्स बहुत ज़्यादा हो गया, वो क्वालिफाई कर गए हैं। और कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका मार्क्स बहुत अधिक है, ठीक, लेकिन नॉर्मलाइज नॉर्मलाइजेशन किया गया है तो उसमें उनका मार्क्स घट कर आया है। भाई ऐसा क्यों? ये सारे प्रश्नों का जवाब आपको बीटीएससी से मांगना चाहिए और आपको जानने का हक है, आपको राइट भी है। आप बीटीएससी ऑफिस में जा सकते हैं, पटना बीटीएससी ऑफिस में जाइए और वहाँ पर आप लोग बोलिए, बातें कीजिए। अगर ऐसा होता है, अगर आपको लगता है कि नहीं सीबीटी के द्वारा ही एग्ज़ाम हो, या जो लोग क्वालिफाई किए हैं आप फिर से केस कीजिए, लोग कर सकते हैं, आप लोग स्वतंत्र हैं। जैसे मान लीजिए संविदा कर्मियों ने केस किया, उन लोगों ने केस, वो लोग केस जीत गए, आपका भी दायित्व बनता है कि भाई किसी भी चीज़ को, जैसे मान लीजिए कि अगर मार्क्स बेसिस पर ऐसे तो कोई चीट कर कर भी पास हो सकता है, ठीक। कॉलेज में आप, आपको भी मालूम है कि कहीं भी जो ये सब कोर्सेस होते हैं थोड़ा बहुत उसमें मिलता ही है मार्क्स, आप थोड़ा सा इधर उधर कर दिए मार्क्स आसानी से मिल जाता है। लेकिन कैसे पहचान होगा कि ये काबिल स्टूडेंट है, कैसे पहचान होगा कि हाँ इस ये होनहार है? तो भाई उसके लिए सीबीटी प्रतियोगिता परीक्षाएं क्यों बनाया गया है, ताकि आपके अंदर जो जुनून है, आपके अंदर जो काबिलियत है, ठीक, कैपेसिटी है, उसकी पहचान की जा सके। लेकिन यहाँ पर हुआ था, लेकिन जो मामला कोर्ट में पहुंचा और 2018 के नियमावली के तहत उन लोगों को केस में जीत मिल गया है। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि नहीं जो लोग पास हो गए हैं, हम तो उन्हीं लोगों के साथ हैं भाई जो लोग मेहनत के बदौलत दिन रात पढ़ाई किए और क्वालिफाई किए हैं, मैं उनका ही समर्थन करूंगा। क्योंकि देखिए मार्क्स बेसिस पर उसका कोई, अगर कोई मैट्रिक में नब्बे परसेंट ला दिया और पहले के इतिहास का बदला वर्तमान से नहीं लिया जा सकता ना, इसलिए सबके लिए एक सीबीटी बनाया गया है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। इसलिए आप लोग भी निर्णय कीजिए और दो से तीन दिन का इंतजार कीजिए। ये मतलब फाइनली रिजल्ट नहीं हुआ, जब तक बीटीएससी अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर इसको जारी नहीं करता है तब तक आप इंतजार कीजिए। ये अभी ख़त्म नहीं हुआ है केस, ये ख़त्म नहीं हुआ है, कब से काउंसलिंग हुआ, जब तक बीटीएससी रिजल्ट नहीं देता है नोटिस के माध्यम से तब तक कुछ नहीं कहा जा सकता है। हो सकता है अभी लटका रहे, हो सकता है अभी कुछ और जिन लोगों को संतुष्टि ना मिला हो वो लोग सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाए।
सुप्रीम कोर्ट जाएगा बात तो सुप्रीम कोर्ट में जाएगा तो उसमें और समय लगेगा। पटना हाई कोर्ट का जो निर्णय है, ये जरूरी थोड़े है कि पटना हाई कोर्ट ने जो निर्णय दे दिया वो सही ही हो। आप सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। आप लोग का अगर टीम है, अगर पचास साठ लड़कियां जो आप लोगों ने केस किया है, तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। अगर आप इस निर्णय से संतुष्ट नहीं हैं तो आप आगे सुनवाई कर सकते हैं, आपको जानने का हक है। और कोई मुद्दा रखना है आप लोगों को भाई कि वैसे स्टूडेंट जिनका स्कोर कम है उनका ज़्यादा कैसे हो गया, वैसे स्टूडेंट जिनका स्कोर ज़्यादा है उनका कम कैसे हो गया, किस आधार पे नॉर्मलाइज किया गया है, ठीक। और जो एग्ज़ाम में पास हुए हैं उनका क्या, जो क्वालिफाई हुए हैं सीबीटी में उनका क्या होगा, ये सारे प्रश्नों का जवाब आप आगे बढ़ाइए केस को। अगर आप चाहते हैं कि देखिए हम किसी के पक्ष में नहीं बोल रहे हैं, हम एक जो आप लोगों के दिमाग में हमारे पास जो कमेंट आया है, ये सारे कमेंट बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया है, मैं उनका नाम नहीं बोलूँगा, लेकिन जिन लोगों ने कमेंट किया है ये प्रश्न उनका है, आप ही लोगों ने ये प्रश्न कमेंट में किया है, उनका क्या। तो मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ, ये आप लोगों का प्रश्न है और आप लोगों को ही डिसाइड करना है ना कि आप लोग क्या करोगे। आप लोगों को अगर जाना है सुप्रीम कोर्ट तो सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, इससे आगे हम क्या बोल सकते हैं। बाकी अब BPSC का BPSC जब तक नोटिस नहीं निकलता है तब तक आप लोग को इंतज़ार करना पड़ेगा। संतुष्ट नहीं है तो आप आगे मूव मूव कर सकते हैं। ओके, समझ गए। फिर जैसा अपडेट आता है सारे डाउट को क्लियर करते हुए हम लोग मिलेंगे फिर। ठीक है, बाय बाय, अपना ख्याल रखें। और अगला जो नोटिस निकलेगा, जो अगला बहाली होगा, उसमें आपका सीबीटी होगा। 2018 का जो यहाँ पर केस हुआ ये लोग जीत गए, लेकिन जो अगला सीबीटी होगा वो सीबीटी के ही माध्यम से होगा। इस चीज़ को देख लीजिएगा, क्योंकि नए नियमावली के तहत यह प्रक्रियाएं जो बहाली होगी, नियोजन, ज्वाइनिंग वगैरह होगा, वो सब आगे इसको तो नहीं बोल सकते, लेकिन अगला जो आएगा उसको हंड्रेड परसेंट बोल सकते हैं कि उसमें सीबीटी होगा तो होगा। इसलिए मन छोटा नहीं करना है, पढ़ते रहिए, आप आगे बढ़िए, मूव कीजिए, इसी पर संतुष्ट नहीं रहना है। ठीक है, बाय बाय।